चलिए दोस्तों, आज फिर से एनालिसिस करते हैं नरेंद्र मोदी वर्सेस राहुल वर्सेस ममता बनर्जी। क्या 2024 के चुनाव में नरेंद्र मोदी फिर से प्रधानमंत्री बन पाएंगे? क्या मोदी सरकार पर anti incumbency इतनी हावी हो जाएगी कि rahul gandhi उन्हें हराते हुए प्रधानमंत्री बन जाएंगे, या फिर बंगाल की विक्ट्री के कॉन्फिडेंस के साथ ममता बनर्जी इन दोनों को मात दे देंगी? चलिए हम आठ पॉइंट्स पे एनालिसिस करना चाहेंगे, लेकिन पहले एनालिसिस करेंगे पर्सनल इमेज पर, जो कि हमारा पहला टॉपिक है जिस पे हम एनालाइज करेंगे। अगर इन तीनों नेताओं की बात की जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मामले में पर्सनल इमेज में बाजी मार जाते हैं। यह इमेज का ही पूरा खेल है राजनीति में, जिसके कारण मोदी जी अभी तक इतने पॉपुलर बने हुए हैं। उन्होंने खुद को एक गरीब और फकीर की तरह प्रोजेक्ट किया है, जो लोगों ने काफी पसंद किया है। इमेज के मामले में दूसरे नंबर पे आती हैं तो वो है ममता बनर्जी। ममता बनर्जी की इमेज एक फाइटर की तरह है, फाइटर वाली हो चुकी है, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने bjp को बंगाल में हराया था वह दिखाता है कि ममता एक जुझारू भी हैं। सबसे गलत या खराब इमेज इस समय rahul gandhi की है, जिन्हें कई दफा राजनीति में सीरियसली नहीं लिया जाता है। पार्लियामेंट में आंख मारने से लेकर कई बार उल्टे सीधे स्टेटमेंट जैसा दिखाया जाता है, जैसे आलू से सोने के कारण उनकी इमेज को काफी धक्का लगा है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इमेज गलत खबर की वजह से खराब हुई है। भले ही rahul gandhi ने मोदी को कोट किया, किंतु पूरा वीडियो कहीं नहीं देखा लोगों ने और अपने हिसाब से आ, उन्होंने बता दिया। आलू से सोना वाले मोदी जी की बात को ही तो लंबा किया था, लेकिन वही है छल कपट से bjp जो कर दे वो करा दे, बस इमेज तो खराब करनी है जो कर दी है। पार्टी स्ट्रेंथ की बात कर लेते हैं। अब बात करते हैं कि पार्टी की स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा कौन सी है, मतलब कैसी है। इस कॉन्टेस्ट में अभी भी मोदी जी इन दोनों नेताओं से काफी आगे निकल जाते हैं। 304 सीट के साथ भारतीय जनता पार्टी देश की सबसे बड़ी पार्टी है, अलायंस के साथ नहीं सिर्फ bjp, ध्यान रखिएगा। दूसरे नंबर पर congress है जिसकी 55 सीटें थी, जो अपने आप में खुद ही अंतर देख लीजिए। तृणमूल कांग्रेस के 22 एमपी हैं जो सारे बंगाल से हैं, तो आप खुद ही अंतर देख लीजिए कितना बड़ा गैप है इन तीनों पार्टीज में। देखो bjp में मैं मोदी के साथ साथ अमित शाह हैं, योगी आदित्यनाथ हैं, राजनाथ सिंह हैं, जैसे कई बड़े दिग्गज नेता हैं, आ, स्टार प्रचारक हैं जो राजनीतिक रणनीति के जादूगर भी कहे जाते हैं, जादूगर भी कहे जाते हैं। congress में एक दो नेताओं को छोड़ करके तो किसी पर इतना इन्फ्लुएंस लोगों पर नहीं दिखाई देता है। और टीएमसी की बात करें तो ममता बनर्जी को छोड़ दें तो कोई ऐसा नेता नहीं जिसकी ऑल इंडिया में चर्चा होती हो। आ, मोइत्रा जी हैं जिनको इंग्लिश जो लोग जानते हैं उसमें फेमस हैं, लेकिन उतना बड़ा इन्फ्लुएंस नहीं जितना bjp का अभी भी है।
पार्टी की रीच कितनी है, सिंपल सा लॉजिक है। पार्टी स्ट्रेंथ की अगर बात की जाए तो अब तक इन पार्टियों की रीच कितनी है तो आपको पता चलेगा। एक बार फिर नरेंद्र मोदी सरकार इन दोनों नेताओं को इस मामले में पछाड़ते हुए नजर आते हैं। देश के 14 से अधिक राज्य में अभी भी bjp के सहयोगी से एनडीए की सरकार है। हिंदी हार्टलैंड जहां सबसे अधिक लोकसभा सीटें सीटें हैं, वहां bjp की पकड़ बहुत मजबूत है। कांग्रेस भी नेशनल लेवल की पार्टी है और कुछ राज्यों में सरकार के साथ साथ अन्य राज्यों में पार्टी विपक्ष की भूमिका में है। अगर बात की जाए टीएमसी की तो वेस्ट बंगाल के बाहर पार्टी की कोई ज्यादा पहुंच नहीं है। त्रिपुरा और असम में पार्टी कोशिश जरूर कर रही है, किंतु देखा जाए लोकसभा की सीट जीतने की स्थिति में पार्टी अभी भी नहीं पहुंची है। अब इनके एजेंडा, इनके आ, कार्य करने के तरीके की बात करें तो इनके एजेंडा की बात करें तो bjp का एजेंडा है बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिफाइड है। पार्टी विकास के साथ साथ नेशनलिज्म और हिंदुइज्म की बात करती है। उज्ज्वला योजना, जनधन योजना जैसे कई स्कीम हैं जो दिखाती है कि सरकार गरीबों का उत्थान करने की बात तो करती है, वहीं राम मंदिर के निर्माण के साथ एड़ी चोटी का भी जोर लगाती है और बताती है कि पार्टी अभी भी अपने बेस पर नहीं छोड़ा है। लेकिन आ, पॉलिसीज हैं, लेकिन एग्जीक्यूशन कैसा है हमें पता है। चूल्हा तो गैस तो दे दिया लेकिन भरवाया नहीं। अगर हम बात करें कांग्रेस की तो पार्टी अपने आप में एक सेकुलर पार्टी की तरह प्रोजेक्ट करती है पार्टी, लेकिन अक्सर ट्रेंड फॉलो करने के लिए सॉफ्ट हिंदुत्व का सहारा ले लेती है जो पार्टी के लिए अच्छा नहीं है। कभी rahul gandhi खुद जनेऊधारी ब्राह्मण बताते हैं तो कभी प्रियंका गांधी मंदिर में जाती दिखाई देती हैं। इसी से कहीं ना कहीं पार्टी अपनी बुनियादी ढांचे से दूर हो जाती है। कांग्रेस अर्थव्यवस्था पे बात करती है, एम्प्लॉयमेंट जैसे मुद्दों पे बात करती है, बहुत ज़्यादा बात करती है, साथ ध्यान भी देती है। और 2019 के मैनिफेस्टो में अगर देखें तो कांग्रेस ने न्याय स्कीम की बात की थी जो गरीबों के हित से आप जोड़ के देख सकते हैं। टीएमसी की बात करें तो ये पार्टी अपना में खुद को सेकुलर बताती है और उसका एजेंडा विकास के साथ साथ महिला सुरक्षा का भी होता है। क्योंकि Mamata Banerjee खुद एक महिला है तो हमने देखा कि चुनाव में महिलाओं ने बहुत ज़्यादा साथ दिया था, क्योंकि एग्जीक्यूशन उस पॉलिसी का ममता का बहुत बेहतरीन था। anti incumbency फैक्टर की बात की जाए तो anti incumbency कभी भी एक बड़ा मुद्दा होता है तो अधिकतर सरकार के विरोध में जाता है, किंतु 2019 के चुनाव में कहानी कुछ और ही दिखी, जब भारतीय जनता पार्टी ने 304 सीटें जीती और 2014 में पार्टी ने 282 सीटें जीते थे। और कयास तो ये लगाए जा रहे थे कि सीट घट सकती है, किंतु 2019 के चुनाव में पार्टी अधिक सीट ले गई। हालांकि हर बार ऐसा हो इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। यह एक ऐसा फैक्टर है जहां कांग्रेस और टीएमसी सरकार को कई मुद्दों पर घेर सकती है, बस उसको ऑर्गेनाइज करना होगा। कोविड के सेकंड वेव के दौरान लल्लन टॉप ने एक एक सर्वे किया था। उस सर्वे के दौरान हमें पता चला कि 83% ऐसे लोग थे जो मानते थे कि अगर उस समय चुनाव हुए होते तो मोदी जी चुनाव हार गए होते। 2024 में आने में अभी तीन साल का समय है और इस दौरान कई सारी घटनाएं घटित होंगी। देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा कि कांग्रेस और टीएमसी सरकार की नाकामियों को लोगों के सामने किस तरह ला पाती है और bjp उसको कैसे टैकल करेगी, कैसे करती है, और वो देखने वाली बात होगी। मुद्दा अगर विपक्ष अच्छे से उठाएगा, आप यकीन मानिए कि स्थिति बदल जाएगी। बात करते हैं अपने यूथ फैक्टर की। इंडिया को यंग कंट्री कहा जाता है, जैसा आप सभी को पता है, यानी कि युवाओं की संख्या हमारे भारत में बहुत ज्यादा है। कितनी ज्यादा है? तो भारत में यूथ 34% से ज्यादा है। मतलब साफ है कि यूथ जिस पर मेहरबान हो जाएगा, सरकार उसकी बनना लगभग तय हो जाएगी। अगर उम्र के हिसाब से देखे जाएं तो rahul gandhi, Mamata Banerjee Narendra Modi ji से काफी छोटे हैं, किंतु यूथ में नरेंद्र मोदी जी की जो पकड़ है, जो पहुंच है, वो सबसे ज्यादा दिखाई देती है। वजह सोशल मीडिया है। सोशल मीडिया को यूथ का प्लेटफॉर्म कहा जाता है और यहां मोदी इन दोनों नेताओं से कोसों आगे दिखाई देते हैं। ट्विटर पर नरेंद्र मोदी के जहां 71 मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स हैं, वहीं rahul gandhi के 19 मिलियन और ममता के 6 मिलियन ही फॉलोअर्स हैं। तो अंतर आप साफ तौर पर देख सकते हैं और ये अंतर वोटिंग में भी दिखाई देता है, इसीलिए तो bjp सत्ता में आती है। सोशल मीडिया पे bjp 2007-2006 से नरेंद्र मोदी जी एक्टिव हैं और rahul gandhi का अकाउंट कब कितने सालों बाद जाकर के बनता है। तो सोशल इंजीनियरिंग bjp की काफी अच्छी है। लेकिन nepotism की बात अगर हम यहां करेंगे तो यहां पर एक चीज जहां मोदी, राहुल और ममता बनर्जी पर हमलावर होते हैं और इन नेताओं के पास जवाब भी नहीं होता है nepotism को लेकर के, ना ममता के पास ना ही राहुल के पास, वो है nepotism का। देखिए, मोदी अपने भाषण में बार-बार लोगों को एहसास कराते रहते हैं कि राहुल कांग्रेस में इसीलिए शीर्ष पद पर हैं, नेता हैं, क्योंकि उनके पिता प्रधानमंत्री थे, वो गांधी फैमिली से आते हैं। मोदी अक्सर उनके लिए प्रिंस, युवराज, चांदी की चम्मच जैसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। वहीं bjp बड़े गर्व से खुद को कैडर बेस्ड पार्टी बताती है और इसका असर लोगों पर जरूर पड़ता है। अगर बात टीएमसी की करें, जिस तरह से अभिषेक बनर्जी को आगे बढ़ाया जा रहा है, तो bjp को फिर से मौका मिल गया है कि टीएमसी पर भी भाई भतीजेवाद की राजनीति का आरोप लगाया जाए। ऐसा नहीं है कि bjp में nepotism नहीं है, बहुत जबरदस्त है। अब देखिए, मैं आपको बताऊं तो अमित शाह है ना, लेकिन वो बात इतनी हाईलाइट होती नहीं, लेकिन वो इतने छोटे लेवल पर है कि उतना सिग्निफिकेंट नहीं है। अगर राज्यों में आप चले जाएंगे तो वहां nepotism है। चार्ट अगर आप देख सकते हैं nepotism का bjp का, तो आप देख लीजिए। ऑर्गेनाइजेशन एंड बैक सपोर्ट एक बहुत महत्वपूर्ण बात होती है आ, किसी भी पार्टी के लिए।
राजनीति में ऑर्गेनाइजेशन सपोर्ट बहुत बड़ी चीज होती है। भाजपा के पास प्लस पॉइंट यही है कि उसका इंटरनल ढांचे में बड़ी भागीदारी जो आरएसएस की होती है, जिनकी अपनी एक अलग ही फैन फॉलोइंग, एक बहुत ही जनता, बहुत बड़ी जनता उनसे जुड़ी हुई होती है। कई चुनावों में संघ के कार्यकर्ता bjp के लिए कैंपेनिंग करते हैं, तो भाजपा के दोनों प्रधानमंत्री मोदी और इससे पहले अटल बिहारी वाजपेयी भी आरएसएस से ही आए थे। कांग्रेस की अगर बात करें तो उसके पास उसका खुद का A I double C all India Congress committee है, किंतु इसका प्रभाव आरएसएस की तरह नहीं है। मुख्य फैसले सोनिया गांधी लेती हैं, जो दिखता भी है, यह फ्रीली काम नहीं करता है। हर पार्टी के अंदर ऐसा होता है, bjp के अंदर भी ऐसा ही है, वहां पर ऑटोक्रेट ऑटोक्रेट वाली स्थिति है। टीएमसी का ऑर्गेनाइजेशन का जो नेतृत्व है वो डेरेन ओब्रायन करते हैं और ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी करते हैं। इन सभी मुद्दों पर अगर गौर करने के बाद हम सिर्फ यही conclusion पे पहुंच सकते हैं, मोदी rahul gandhi और mamata banerjee से आगे हैं और इन दोनों नेताओं के पास मौका है तीन साल अपनी पकड़ को मजबूत करने का, मोदी को टक्कर देने का। अगर विपक्षी दल को सरकार बनानी है तो उन्हें गठबंधन का सहारा लेना होगा, क्योंकि कोई भी विपक्षी पार्टी अकेले दम पर सरकार बनाने की स्थिति में नहीं है। शरद पवार भी थोड़ा सा कहते हैं कि उनको भी पीएम बनना है, जताते हैं। देखने वाली बात यह होगी कि गठबंधन किस पार्टियों के बीच में होता है और चेहरा कौन होगा, कि rahul gandhi क्या mamata banerjee के नाम पर सहमति जताएंगे या फिर mamata banerjee rahul gandhi के नाम पर सहमति जताएंगे, या फिर प्रशांत किशोर या फिर शरद पवार, कौन मुख्य चेहरा होने जा रहा है, ये अपने आप एक बात बनती है। या फिर रघुराम राजन। बहुत सारी बातें हैं, तीन साल हैं, बेसिक सा है, जो अपॉलिटिकल है, जो राजनीति नहीं जानते हैं, बहुत कम जानते हैं, तो छोटा सा इंसाइट मैंने आपको दिया है। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार।